हेलो एरिवन हमने अपनी फर्स्ट वीडियो में चैप्टर वन कम्प्रीट किया था मोर अबाउट नी तो इस लेक्चर में हम अपना सेकंड चैप्टर पर आएंगी मोर ऑन पर्सनल क्लीनेस और गोड़ अगर आपको फर्स्ट चैप्टर में कोई भी डाउट से तो आप चाहिए तो देखते हैं अपना रीट करना स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर तो बी हैल्दी हैल्दी रहने के लिए स्वस्थ रहने के लिए इट इस वेरे इंपॉर्टन यह बहुत जरूरी है तो कीप आवर बोड़ी क्लीन कि हम अपनी बोड़ी को क्लीन रखें साफ करेंगे सबसे पहले में क्या करना चाहिए सुबह उटके वी ब्रश आवर टीथ ट्वाइस अर डे हमें अपने टीथ को दिन में दो बार ब्रश करना चाहिए एक बार सुबह और एक बार शाम को वी शुट ब्रश आवर टीथ ट्वाइस अर डे ट्वाइस मीन्स क्या होता ह कि दो बार, we wash out mouth after every meal और हमें हर meet के बाद, meal क्या होता है, food जो हम खाना खाते हैं, वो, तो हमें हर meal के बाद क्या करना चाहिए? अपना mouth, wash करना चाहिए, we wash our mouth after every meal, second हमारी good habit, sorry cleanliness के बारे में किया कर सकते हम दिन में, we take a bath daily, हमें daily नहाना चाहिए, we clean our eyes choices hours and noze और हमें अपनी आखे kaan और नाक्ष हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए और क्या कर सकते हैं अपनेपोर को क्लिन रखने के Universal के लिए तो थर्ड पर आते हैं वी यह पर क्लीन हमें कैसे कपड़े पहने चाहिए प्लीन वीयर क्लीन मिन क्या होता है dental पहनना We comb our hair neatly और हमें अपने बालों को अच्छे से कॉम करना चाहिए अपने बालों में अच्छे से कंगी करनी चाहिए We oil our hair regularly और हमें अपने बालों में डेएली और लगाना चाहिए इसके बाद हम next page पे चलते हैं और कौनसी good habits हमारी जो cleanness हम अपनी बोड़ी को clean रख सकते हैं we cut our nails regularly हमें अपने नाखुनों को अपने nails को regularly cut करना चाहिए जब भी भी वो बढ़े if we do not take care of our personal cleanness अगर हम अपना personally ध्यान नहीं रखेंगे अपनी साफ सफाई के लिए we will be unhealthy and sick तो हम क्या हो जाएंगे unhealthy and sick और बिमार पढ़ जाएंगे इसका example हम सीखते हैं यहाँ पर आपको दिया हुआ है मनु के बारे में बताया हुआ है look at मनु यह लड़का को नहीं इसका नाम है मनु he is sick यह बिमार है and unhealthy और अस्वस्थ है मतलब यह स्वस्थ नहीं है यह healthy नहीं है तो यह क्यों healthy नहीं है वो हम देखते हैं मनु does not brush his teeth जो मनु है वो अपने teeth को brush नहीं करता है वो daily brush नहीं करता है brushing helps us to fight tooth decay क्यों ज़रूरी है brush करनी brush इसलिए करनी ज़रूरी है क्योंकि वो हमें किससे बचाती है हमारे दातों को सड़ने से दातों में कीड़े लगने से बचाती है तो हमारे tooth decay decay means क्या होता है खराब होना और tooth क्या होते है जो हमारे दातों को खराब होने से बचाती है इसलिए हमें क्या करना चाहिए daily brush करना चाहिए second उसने क्या किया Manu does not take a bath everyday जो Manu है वो daily नहाता नहीं है वो bath नहीं लेता daily if we do not take a bath अगर हम daily नहीं नहाएंगे we smell तो हमारे अंदर से क्या आएगी smell आएगी, बदबू आएगी आपको पता है कि गर्मी में कितनी सारी sweating होती है और sweating से फिर पसीनों से क्या होता है हमारे body में बदबू हो जाती है इसलिए हमें daily नहाना बहुत जरूरी है third thing जो Manu ने गलत की वो क्या थी? Manu does not comb his hair Manu अपने बालों में daily क्या नहीं करता था comb नहीं करता था, वो अपने बालों में कंगी नहीं करता था जिसकी वज़े से क्या हुआ? if we do not comb our hair अगर हम अपने बालों में daily कंगी नहीं करेंगे, it itches तो वो क्या होगा? खुजली मचेगी, itching means क्या होता है? खुजली मचना, तो हमारे बालों में क्या होगी? हमारे सर में क्या होगा? इचिंग होगी, हमारे सर में खुजली मचेगी ठीक है? और मनु ने क्या गट बढ़ की? मनु ड़स नॉट कट हिस नेल्स मनु ने अपने नेल्स को कट नहीं किया germs live and grow in his nails जिसकी वज़े से क्या हुआ? उसकी नेल्स में, उसके नाकुनों में क्या होगई? इस ने नहीं नहीं की तो अपने आपको अपने आपको स्वस्त हेल्दी रखने लिए अपने आपको अपने बोडी को क्लीन रखना चाहिए तो आपको एकजाम्पल मुझे बताओगे अभी next page पर हम चलते हैं ये देखे, आप मुझे बताओ ये दो pictures है now see the pictures given below ये दो pictures आप देखो नीचे take the child you would like to be friends with आप इन दोनों में से किसको अपना friend बनाना चाहोगी ये दो pictures हैं आपके पास एक ये है और एक ये है इन दो pictures में से आप किसके साथ friendship करना चाहोगी ध्यान से देखो तो हम सब किसके साथ friendship करना चाहेंगे हम इसके साथ friendship करना चाहेंगे क्यों क्योंकि ये हमें बिल्कुल clean दिख रहा है और ये हमें क्या दिख रहा है dirty दिख रहा है इसलिए हम हमेशा उसी के साथ friendship करते हैं जो क्या होता है? साफ सुथरा होता है इसलिए हमेशा अपने आपको clean रखना चाहिए तो ये था हमारी body को clean रखने के लिए हमें क्या क्या करते है अब हम आगे आते हैं topic पे good habits good habits क्या होती है? अच्छी आदिते क्या होती है? along with cleanliness cleanliness के साथ साथ we should also follow some good habits हमें क्या अपनानी चाहिए? कुछ अच्छी आदिते, कुछ good habits भी अपनानी चाहिए these habits help to keep us fit and healthy जो ये good habits हैं ये हमें किस में मदद करती है? ये हमें fit और healthy रहने में मदद करती हैं तो चलिए देखते हैं कौन सी होती है good habits first है हमारी avoid talking और laughing while eating हमें क्या avoid करना चाहिए? avoid मतलब क्या होता है? टालना क्या नहीं करना चाहिए? क्या avoid करना चाहिए? talking, talking means बाते करना और laughing, laughing means हसना हमें क्या टालना चाहिए? बाते करना और हसना कब? while eating खाना खाते वक्त हमें हमें हमेशा क्या करना चाहिए? बाते नहीं करने चाहिए और हसना नहीं चाहिए ये देखो ये दोनों क्या कर रहे हैं? ये बाते कर रहे हैं लेकिन वो उसको क्या कह रही है, चुप रहने के लिए कह रही है, तो यह हमारी good habit है, तो और कौनसी कौनसी हमारी good habit होती है, चलिए next page पर चलती है, यह है putting pins और sharp objects, अगर हम अपनी कानों में या अपनी eyes में क्या डालते हैं, sharp objects, sharp objects means जो objects, जो चीज़े पैनी होती है, वो हमें या फिर pins हैं, या कोई और पैनी चीज़े हैं, वो हमें कहा नहीं डालनी चाहिए, अपनी eyes और ears में, क्यों, क्योंकि वो हमें hurt कर सकती है, वो हमें दर्द कर सकती है, हमारी कानों के अंदर, आंखों के अंदर वो लग सकती है, जिससे हमें क्या होगा, पेन होगा, हमें दर् होती है sharing of handkerchief sharing of handkerchief and towels may cause infection हमें कभी भी अपना hanky और towels कभी किसी के साथ share नहीं करना चाहिए हमें हमेशा अपना hanky और towel सबसे अलग रखना चाहिए क्योंकि उससे क्या हो सकता है infection फैल सकता है क्योंकि अप example लो अगर मुझे cold है मुझे जुखाम है और मैं अपना hanky किसी और को दे देती हूँ use करने के लिए तो जो hanky मैंने अपने cold में use किया था अब वो मैं किसी और को दे रही हूँ तो उसको भी cold हो जाएगा है इसी लिए वो क्या हो जाएगा infection फैल जाएगा तो हमें अपना hanky और अपना towel कभी किसी से share नहीं करना चाहिए ये भी एक क्या होती है good habit होती है और कौन सी good habit होती है देखो use a hanky while cuffing और sneezing हमें हमेशा hanky use करना चाहिए कब जब हम छीक रहे होते हैं या खास रहे होते हैं cuff के time पे और sneezing के time पे cuff means क्या होता है खास ना और sneezing means क्या होता है चीक ना तो हमें हमेशा खासते वक्त और चीकते वक्त हैंक की यूज़ करना चाहिए ये भी क्या होती है एक good habit और क्या होती है हमारी good habit biting nails can make us fall ill अगर हम अपने नाखुनों को चबाते रहते हैं बहुत सारे बच्चे होते हैं जो अपने nails को bite करते रहते हैं लेकिन वो क्या होता है बिल्कुल गलत होता है उससे क्या होता है हमारे body के अंदर jumps चले जाते हैं हमारे nails के थ्रू और हम क्या पढ़ जाते हैं बिमार पढ़ जाते है ill means बिमार तो ये भी एक good habit है कि हमें कभी भी अपने nails को अपने mouth तक नहीं लेकर जाना चाहिए तो ये हमारा chapter complete हो गया है second chapter तो आपके लिए काम है कि जो मैंने आपको questions दिये थे second chapter के लिए कि हम अपने nails को cut करने के लिए क्या use करते हैं nail cutter अपने बालों को साफ रखने के लिए क्या use करते हैं shampoo तो मैंने आपको ऐसी कुछ questions दिये थे वो आपको revise करने ये वीडियो देखने के बाद चलो ठीक है आज के लिए इतना ही हम अपनी next वीडियो में अपना third chapter complete करेंगी our food thank you and have a nice